चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ MATHS की एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमने रीराइट करना है, ये जो हमारे पास में रैशनल नंबर्स हमको यहाँ पर दिए गए हैं, इनको हमने रीराइट करना है, वापस से लिखना है, और किस फॉर्म पे लिखना है, सिंपलेस्ट फॉर्म पे लिखना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे पास में कुछ रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है, ये रैशनल नंबर्स हमको यहाँ पर दिए गए हैं। हमने इनको सेम नंबर से ऊपर और नीचे डिवाइड करते हुए इनको छोटा बनाना है, इनको रिड्यूस करना है एंड सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट पर आते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास में है माइनस एट अपॉन सिक्स, ठीक है। और जब भी हमें किसी रैशनल नंबर को सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना होता है तो हम ऊपर वाले नंबर एंड नीचे वाले नंबर को सेम नंबर से डिवाइड करके उसे रिड्यूस करते हैं, उसे छोटा बनाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है एट, यहाँ पर है सिक्स। इन दोनों नंबर्स को देख करके हमें ये पता चल रहा है कि ये दोनों नंबर्स आराम से जो है टू से डिवाइड हो जाएंगे। तो चलिए इन दोनों नंबर्स को टू से डिवाइड करते हैं। जब हम टू से एट को डिवाइड करेंगे तो आएगा फोर, आगे यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा, ठीक है। जब हम टू से सिक्स को डिवाइड करेंगे, देखो हमने टू से माइनस एट को डिवाइड कर लिया, हमारे पास हमारे पास में आ गया माइनस फोर। जब हम टू से सिक्स को डिवाइड करेंगे तो आएगा थ्री, ठीक है। तो हमने जब टू से इन दोनों नंबर्स को ऊपर और नीचे वाले नंबर को डिवाइड किया तो हमारे पास में आ गया माइनस फोर अपॉन थ्री, ठीक है। तो ये नंबर रिड्यूस होकर के हमारे पास में बन गया माइनस फोर अपॉन थ्री, और ये आ गया हमारे फर्स्ट पार्ट का फाइनल आंसर। चलिए अब हम सेकंड पार्ट पर आते हैं, ठीक है। यहां पर भी हमारे पास में एक फ्रैक्शनल नंबर है, और जो ये फ्रैक्शनल नंबर्स होते हैं ये क्या होते हैं, ये रैशनल नंबर्स होते हैं। तो यहाँ पर भी हमारे पास में एक रैशनल नंबर है, ठीक है। हमारा ये रैशनल नंबर है twenty five upon forty five, correct. हमने इसको भी सिंपलेस्ट फॉर्म पे लाना है, और हमें पता है कि सिंपलेस्ट फॉर्म पे लाने के लिए, किसी रैशनल नंबर को सिंपलेस्ट फॉर्म पे लाने के लिए हम उसके ऊपर वाले नंबर और नीचे वाले नंबर दोनों को सेम नंबर से डिवाइड करते हैं और उसे रिड्यूस करते हैं, छोटा बनाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर है फोर्टी फाइव। हमें साफ पता चल रहा है कि दोनों के पीछे लास्ट में यहाँ पर फाइव फाइव लगा हुआ है ना, दोनों के पीछे लास्ट में फाइव फाइव लगा हुआ है, तो इसका मतलब आराम से ये फाइव से डिवाइड हो जाएंगे। तो हम इसको भी फाइव से डिवाइड कर लेते हैं, इसको भी फाइव से डिवाइड कर लेते हैं। फाइव से जब हम ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करेंगे तो आएगा फाइव, फाइव से जब हम फोर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे तो आएगा नाइन, क्योंकि फाइव नाइन जब फोर्टी फाइव होता है। तो हमने देखा कि हमने इस वाले रैशनल नंबर को जब फाइव से डिवाइड किया ऊपर और नीचे तो हमारे पास में आ गया फाइव अपॉन नाइन। तो हमारा जो ये रैशनल नंबर था रिड्यूस होकर के, छोटा होकर के सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया फाइव अपॉन नाइन, और ये आ गया हमारे सेकंड पार्ट का फाइनल आंसर, ठीक है।
चलिए अब हम थर्ड पार्ट पर आते हैं, ठीक है। थर्ड पार्ट में जो नंबर हमारे पास में है वो है minus forty four upon seventy two, minus forty four upon seventy two. ये भी अपॉन वाला नंबर है, ये भी एक फ्रैक्शनल नंबर है, तो ये भी एक रैशनल नंबर है। चलिए इस रैशनल नंबर को हम ऊपर नीचे सेम नंबर से डिवाइड करके इसको छोटा बनाते हैं, रिड्यूस करते हैं एंड सिंपलेस्ट फॉर्म पे लाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम, सबसे पहले इन दोनों नंबर्स को हम टू से डिवाइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पर लास्ट में फोर है, ये भी टू से डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पर लास्ट में टू है, ये भी टू से डिवाइड हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, दोनों नंबर्स को पहले टू से डिवाइड करते हैं। देखिए जब हम 44 को टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा 22, आगे यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर माइनस आएगा, ठीक है। अब जब हम टू से सेवेंटी को टू को डिवाइड करेंगे, जब हम टू से सेवेंटी टू को डिवाइड करेंगे तो देखिए टू से सेवेंटी टू को डिवाइड करने पर देखिए क्या आएगा, टू थ्री जो होता है सिक्स, माइनस करने पर वन बचेगा, फिर टू नीचे आ जाएगा और टू सिक्स जो होता है ट्वेल्व, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जब हमने टू से सेवेंटी टू को डिवाइड किया तो आया थर्टी सिक्स, तो जब हम टू से सेवेंटी टू को डिवाइड करेंगे तो आएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो अब जो यह पहला हमारे पास में नंबर था minus forty four upon seventy two, अब ये बन चुका है minus twenty two upon thirty six. अभी ना हम इसको थोड़ा और रिड्यूस कर सकते हैं। अभी अगर हम दोनों नंबर को ऊपर नीचे टू से डिवाइड कर ले तो ये थोड़ा और रिड्यूस हो सकता है। तो चलिए और रिड्यूस करते हैं। टू से जब हम ट्वेंटी टू को डिवाइड करेंगे तो आएगा इलेवन, आगे माइनस है तो माइनस भी लगाएंगे। टू से जब हम थर्टी सिक्स को डिवाइड करेंगे तो आएगा एटीन। आपने याद रखना है टू से थर्टी सिक्स को डिवाइड करने पर आएगा एटीन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास में जो ये नंबर आ चुका है ये आ चुका है अब इलेवन अपॉन एटीन। अब आगे और ये डिवाइड नहीं हो सकता है क्योंकि ऊपर इलेवन है नीचे एटीन है, दोनों सेम किसी टेबल पर नहीं आते हैं, ठीक है। ये थ्री के टेबल में एटीन आता है तो थ्री के टेबल में इलेवन नहीं आता है, तो सेम आ, किसी भी नंबर से ये दोनों डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो ये अब ये रिड्यूस हो चुका है। तो हमारा जो ये नंबर था minus forty four upon seventy two, ये यहाँ पर रिड्यूस होकर के सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया और बन गया माइनस इलेवन अपॉन एटीन, और ये आ गया हमारे थर्ड पार्ट का फाइनल आंसर, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स हमने क्या किया, हमने पहले इस फर्स्ट नंबर को लिया, ऊपर नीचे टू से डिवाइड किया, आ गया माइनस फोर अपॉन थ्री, ठीक है। माइनस फोर अपॉन थ्री को आप ऊपर वाले नंबर और नीचे वाले नंबर को हम सेम नंबर से डिवाइड करके डिवाइड नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पर ये सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया, ठीक है। फिर हमने ये दूसरा वाला नंबर लिया, ऊपर था ट्वेंटी फाइव नीचे था फोर्टी फाइव, दोनों को हमने फाइव से डिवाइड किया, आ गया five upon nine, five upon nine यहाँ पर आ गया। अब हम सेम नंबर से ऊपर नीचे डिवाइड नहीं कर सकते हैं, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया हमारे पास में फाइव अपॉन नाइन, ठीक है। फिर हमने तीसरा वाला नंबर लिया, पहले इसको टू से डिवाइड किया ऊपर नीचे, आया minus twenty two upon thirty six. फिर वापस से हमने टू से ऊपर नीचे डिवाइड किया तो आ गया माइनस इलेवन अपॉन एटीन। आगे हम सेम नंबर से ऊपर नीचे डिवाइड नहीं कर सकते तो यहाँ पर ये सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया, आ गया माइनस इलेवन अपॉन एटीन, ठीक है। चलिए अब हम फोर्थ पार्ट पर आते हैं, ठीक है। फोर्थ पार्ट में हमारे पास में जो नंबर है वो है माइनस एट अपॉन टेन। अब देखिए सुन, ऊपर वाला नंबर नीचे वाला नंबर हमें पता ही है कि टू के टेबल में आते हैं। टू से जब हम एट को डिवाइड करेंगे तो आएगा फोर, आगे है माइनस तो लगाएँगे माइनस। फिर जब हम टू से टेन को डिवाइड करेंगे नीचे, ये नीचे वाले नंबर को टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा फाइव। ऊपर वाले नंबर को हमने टू से डिवाइड किया, माइनस एट को टू से डिवाइड किया तो आ गया माइनस फोर। नीचे वाले नंबर टेन को हमने जब टू से डिवाइड किया तो आ गया फाइव। अब देखिए ये सेम नंबर से तो ऊपर नीचे डिवाइड अब हो नहीं सकता है, ऊपर फोर है नीचे फाइव है, दोनों किसी एक के टेबल में तो आते नहीं है। अब ये आगे और डिवाइड नहीं हो पाएँगे, तो ये यहाँ पर सिंपलेस्ट फॉर्म पे आ गया। तो हमारा minus eight upon ten simplest form पे आकर के हो गया माइनस फोर अपॉन फाइव, और ये आ गया हमारे फोर्थ पार्ट का फाइनल आंसर। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है ये कंप्लीटली सॉल्व हो गया। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर एट्थ के साथ में।